नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं आपके साथ वंदना। क्या चाचा भतीजा की जोड़ी के बाद अब बुआ भतीजा भी आने वाले विधानसभा चुनाव में अपनी रणनीति तैयार कर रहे हैं। जी हां, बता दें कि चुनाव आयोग ने चुनाव की तारीखों की घोषणा कर दी है, जिसके बाद एक के बाद एक बड़े नेता कभी बीजेपी में शामिल हो रहे हैं तो कभी बीजेपी का दामन छोड़ सपा में नजर आ रहे हैं। तो वहीं दूसरी ओर अब ये खबरें सामने आ रही हैं कि Akhilesh Yadav ने भी मायावती से सहयोग मांगा है ताकि वो बीजेपी को हरा सके और अपनी सरकार बना सके। जी हां, बता दें कि Akhilesh Yadav ने ये कहा है कि वो चाहते हैं कि मायावती उनका पूरा सहयोग करे, उनकी पूरी मदद करे ताकि वो दोनों मिलकर बीजेपी का सामना कर सके और बीजेपी को हरा सके। तो एक तरफ जहां Akhilesh Yadav अपने चाचा शिवपाल सिंह यादव के साथ गठबंधन कर चुके हैं और चुनावी मैदान में उतरने की तैयारी कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर क्या चाचा भतीजा के बाद अब बुआ भतीजा भी चुनावी मैदान में साथ नजर आने वाले हैं। क्या है पूरी खबर, आइए हम आपको बताते हैं विस्तार से। सत्ता की रेस में बीजेपी को पछाड़ने के लिए सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav ने अपने धुर विरोधी बसपा सुप्रीमो मायावती से सहयोग मांगा है। जी हां, ये हकीकत है। Akhilesh Yadav ने साफ कहा है कि मायावती जी उन्हें आशीर्वाद दे। जी हां, एक कार्यक्रम के दौरान Akhilesh Yadav को एक फोटो दिखाई गई थी जिसमें वे मायावती के साथ दिख रहे हैं। फोटो साल 2019 की थी जब सपा और बसपा का लोकसभा के चुनाव में गठबंधन हुआ था। इस फोटो को देखकर उन्होंने कहा है कि ये आशीर्वाद दे इस बार भी। पिछली बार पूरा सहयोग किया मैंने, जितना सहयोग हो सकता है समाजवादियों ने किया और इस बार मैं अपील करता हूं कि अंबेडकरवादी और समाजवादी मिलकर बीजेपी का सफाया कर सके। सत्ता की रेस में बीजेपी को पछाड़ने के लिए सपा सुप्रीमो Akhilesh Yadav ने अपने धुर विरोधी बसपा सुप्रीमो मायावती से सहयोग मांगा है। जी हां, ये हकीकत है। Akhilesh Yadav ने साफ कहा है कि मायावती जी उन्हें आशीर्वाद दे। एक कार्यक्रम के दौरान Akhilesh Yadav को एक फोटो दिखाई गई थी जिसमें वे मायावती के साथ नजर आ रहे थे। फोटो साल 2019 की थी जब सपा और बसपा का लोकसभा के चुनाव में गठबंधन हुआ था। इस फोटो को देखकर उन्होंने कहा है कि ये आशीर्वाद इस बार भी दे। पिछली बार पूरा सहयोग किया मैंने, जितना सहयोग हो सकता है समाजवादियों ने किया और इस बार मैं अपील करता हूं कि अंबेडकरवादी और समाजवादी मिलकर बीजेपी का सफाया करें। अब Akhilesh Yadav की इस अपील पर मायावती की क्या प्रतिक्रिया आती है, ये देखना दिलचस्प होगा। वैसे अभी तक तो मायावती का रुख सपा के बिल्कुल ही खिलाफ रहा है। पिछले साल विधानसभा परिषद के चुनाव के दौरान तो उन्होंने यहां तक कह दिया था कि यदि सपा को हराने के लिए किसी का भी साथ देना पड़े तो वे देंगी। बता दें कि यूपी में इस बार के विधानसभा चुनाव में Akhilesh Yadav ने दलित वोट बैंक को समेटने के लिए तगड़ी प्लानिंग की है। उन्होंने अपनी हर रैली में समाजवाद के साथ अम्बेडकरवाद की बात कही है। बसपा के अलावा दूसरे दलों से बड़ी संख्या में अलग हुए दलित नेताओं को भी अपने पाले में किया है। Akhilesh Yadav की कोशिश है कि बसपा से छिटकने की सूरत में दलित वोट बैंक बीजेपी की तरफ नहीं, उनकी तरफ ही रुख करे। इसलिए उन्होंने मायावती के खिलाफ एक शब्द भी नहीं बोला है, भले ही मायावती आए दिन सपा पर हमला करती हों। और अब तो उन्होंने मायावती से आशीर्वाद भी मांग लिया है। यूपी में तेईस फीसदी के लगभग दलित वोट बैंक है। Akhilesh Yadav जानते हैं कि यदि उनके वोट बैंक के साथ दलित आ जाएं तो उन्हें कोई परास्त नहीं कर सकता। बता दें कि सपा और बसपा यूपी की राजनीति में दो ध्रुव जैसे हैं। ये साथ नहीं बल्कि एक दूसरे के खिलाफ ही रहे हैं। हालांकि दोनों पार्टियों में दो बार गठबंधन हो चुका है। उन्नीस सौ तिरानवे के विधानसभा चुनाव में और 2019 के लोकसभा चुनाव में। लोकसभा के चुनाव के बाद मायावती ने सपा से गठबंधन तोड़ लिया था। तब से लेकर अब तक सपा के खिलाफ ही उनके बयान आते रहे हैं। तो एक तरफ जहां लगातार मायावती के द्वारा सपा प्रमुख Akhilesh Yadav पर अलग-अलग बयानबाजी की जाती है, तंज कसे जाते हैं, तो वहीं दूसरी ओर एक कार्यक्रम के दौरान जब Akhilesh Yadav को एक फोटो दिखाई जाती है जिसमें Akhilesh Yadav मायावती के साथ नजर आ रहे हैं, तो उस फोटो को देखकर Akhilesh Yadav का यही कहना है कि अभी भी मैं अपनी बुआ से आशीर्वाद चाहता हूं ताकि हम दोनों मिलकर बीजेपी का सामना कर सके और बीजेपी को हरा सके। तो जिस तरीके से Akhilesh Yadav ने ये इशारा किया है कि वो चाहते हैं कि जिस तरीके से वो अपने चाचा के साथ गठबंधन कर बैठे हैं, उसी तरह से वो अपनी बुआ के साथ मिलकर बीजेपी को हराने की कोशिश करें। तो अब देखना ये होगा कि इन सभी बयान के बाद क्या कुछ मायावती की प्रतिक्रिया सामने आती है और क्या सच में बुआ और भतीजा की जोड़ी मिलकर बीजेपी का सामना कर पाती है। तो फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहे News4Nation। धन्यवाद।